अस्सलाम वालेकुम, आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। इस तरह के सेंटेंसेस हम डेली यूज़ में अक्सर बोलते हैं, जैसे कि अभी वहाँ जाना रह गया है, अभी खाना पकाना रह गया है, अभी उसे बुलाना रह गया है, यानी कोई काम अभी करना रह गया है। इस तरह के सेंटेंसेस को बनाने के लिए क्या सेंटेंस स्ट्रक्चर यूज़ होगा, तो हम इस वीडियो में यही देखने वाले हैं। सो, आप नोट कर रहे होंगे कि यहाँ पे कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट है नहीं, तो इसका जो हम स्ट्रक्चर बनाएंगे वो देयर से बनाएंगे। देखें किस तरह से बनाएंगे। सबसे पहले आएगा there is left to be, इसका मतलब है कुछ रह गया है, ठीक है। अच्छा, कुछ रह गया है, ये हम इस तरह से there is left to be से भी बना सकते हैं और प्रेजेंट परफेक्ट के पैसिव से भी बना सकते हैं, क्योंकि एक पैसिव वॉइस सेंटेंस है ना, जैसे कि there has been left to be, there has been left to be बोल सकते हैं और there is left to be भी बोल सकते हैं, सेम दोनों मीनिंग देंगे। फिर उसके बाद आएगा वर्ब की थर्ड फॉर्म और प्लस ऑब्जेक्ट। मेन हम there is left to be पढ़ रहे हैं, वैसे हम बोल सकते हैं बिल्कुल आराम से, बिल्कुल सेम उसके वही मीनिंग निकलेंगे, there has been left to be और वर्ब की third form plus object. So let's see with the help of sentences. First sentence is अभी तुमसे मिलना रह गया है, और अभी के लिए हम कोई पर्टिकुलर लफ्ज़ यूज़ नहीं करेंगे, नाउ वगैरह, क्योंकि कोई काम रह गया है, यानी कि जाहिर सी बात है हमारा ये मकसद है अभी कोई काम करना रह गया है, तो अभी के लिए हम कोई वर्ड यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे। तो सेंटेंस बनेगा there is left to be met you. There is left to be देखें बिल्कुल सेम रहा, बस वर्ब की थर्ड फॉर्म मिलना, मिलना जो है मीट होता है, उसकी थर्ड फॉर्म आ गई मैट, ठीक है, तुमसे तो you. There is left to be met you, अभी तुमसे मिलना रह गया है। और इस सेंटेंस को हम सेम इस तरह से ही बना सकते हैं कि there has been left to be met you, there has been left to be met you. Next sentence, अभी वहाँ जाना रह गया है, अभी वहाँ जाना रह गया है, जाना गो, ठीक है, उसकी थर्ड फॉर्म गोन हो जाएगी, तो हम बोलेंगे there is left to be gone there, there is left to be gone there, वहाँ जाना अभी रह गया है, या there has been left to be gone there, ठीक है। तो दोनों तरह से हम सेंटेंस को बना सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस इज अभी तुमसे बात करना रह गया, बात करना टॉक होता है, उसकी थर्ड फॉर्म टॉक्ड हो जाएगी, ईडी लग जाता है, तो हम बोलेंगे there is left to be talk to you, there is left to be talk to you, या there has been left to be talk to you, ठीक है, there has been left to be talk to you, जो आपको सूटेबल लगे वो आप बोल सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस, अभी खाना पकाना रह गया है, अभी खाना पकाना रह गया है, there is left to be cooked food, there is left to be cooked food, अभी खाना पकाना रह गया है। या इस तरह बोल सकते हैं there has been left to be cooked food, there has been left to be cooked food. Next sentence, अभी उसे बुलाना रह गया है, अभी उसे बुलाना रह गया है, बुलाना कॉल होता है, इसकी थर्ड फॉर्म कॉल्ड हो जाएगी, तो हम बोलेंगे there is left to be called him, there is left to be called him, या इस तरह बोल सकते हैं there has been left to be called him. So I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। एक यूज़फुल सा एक छोटा सा स्ट्रक्चर था, बहुत आसान सा, और इस तरह के सेंटेंसेस हम डेली यूज़ में अक्सर बोलते हैं।
So this sentence is for you. अभी जुमले बनाना रह गया है, अभी जुमले बनाना रह गया है। दोनों तरीके से बनाकर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा ताकि मुझे पता चले कि आपको वीडियो समझ में आई कि नहीं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you so much.